क्या आप September intake की प्लानिंग कर रहे हो? क्या आपको नहीं पता कि September intake क्या होता है? तो ये वीडियो आपके लिए बिल्कुल परफेक्ट है और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। इस वीडियो के एंड तक आपको ये पता लग जाएगा कि September intake हमें लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, कौन सी चीज़ों का हमें ध्यान रखना चाहिए September intake के लिए और September intake के क्यों बेटर है बाकी इंटेक से, ठीक है। तो वीडियो बिना किसी टाइम वेस्ट के स्टार्ट करते हैं और कमेंट डाउन जरूर करिएगा आप कौन से कॉलेज में आ रहे हो, ताकि मुझे पता लगे और मैं उसका डाटा कलेक्ट करके आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता रहूँ। तो बिना किसी टाइम वेस्ट के चलिए स्टार्ट करते हैं। सो September intake जो होता है सबसे बड़ा इंटेक होता है। वैसे यहाँ पे होता है जनवरी intake, September intake, मई इंटेक भी होता है। और मैं जब आया था कनाडा, मैं मई इंटेक में आया था। अप्रैल को कनाडा लैंड कर गया था, 6 अप्रैल को, और मेरी 1 मई से क्लासेस स्टार्ट थी। इंटेक्स क्या होता है कि जहाँ पे most of the colleges decide करते हैं कि हम अपने कॉलेजेस इस तरीके से स्टार्ट करेंगे या इस स्पेसिफिक मंथ से स्टार्ट करेंगे। जनवरी इंटेक में क्या होता है, प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, कई बार वेदर प्रॉब्लम आ जाती है कि ठंड पड़ने लग जाती है। कई एरियाज ऐसे हैं मतलब ठंड ज़्यादा है कई प्रोविंसेस में, कई प्रोविंसेस में ठंड नहीं है। एक तो ये डिफरेंस हो जाता है। और मल्टीपल इंटेक्स क्यों होते हैं, क्योंकि एक बार में एक बंच ऑफ स्टूडेंट को बुलाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है, क्योंकि IRCC जो है उनका जो प्रोसेसिंग टाइम है आप चेक कर सकते हो, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, उनका प्रोसेसिंग टाइम आपको पता लग जाएगा कि स्टडी परमिट का प्रोसेसिंग टाइम क्या होता है। ये मोर देन 180 डेज भी जा सकता है। कईयों के स्टडी परमिट जो होते हैं वो अप्रूव हो जाते हैं विद इन 1 मंथ, कईयों के 3 महीने या 4 महीने भी लगते हैं। और कईयों के डॉक्यूमेंट जो होते हैं वो कई बार गलत डॉक्यूमेंट अपलोड हो जाते हैं, तो IRCC उन्हें फिर अगेन बताता है कि भाई साहब ये वाले डॉक्यूमेंट आपको नहीं अपलोड करने, आपको दूसरे डॉक्यूमेंट अपलोड करने। कहने का मतलब है कि इंटेक्स इसलिए टाइम लेते हैं क्योंकि प्रोसेसिंग टाइम वो वेरी करता है, ठीक है। और जो कॉलेज का ऑफर लेटर होती है तो आप मोस्ट ऑफ द टाइम देखोगे कि कॉलेज स्पेसिफिक इंटेक ही देता है, ठीक है। तो September intake में फ़ायदा क्या है आने का, सबसे पहला बेनिफिट ये है कि आप जो है बहुत ही सारे लोगों के साथ आ रहे हो, इमिग्रेंट्स के साथ आ रहे हो, ठीक है, बहुत सारे स्टूडेंट्स आ रहे हैं आपके साथ, तो बहुत ज़्यादा जॉब अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिलनी स्टार्ट हो जाएगी, क्योंकि कॉलेज जो है वो प्रिपेयर करके रखता है कि हाँ इतने बैच में इतने बंदे आ रहे हैं, इतने लोग आ रहे हैं, और अगर ज़्यादा इमिग्रेंट्स आएंगे तो बिजनेस ज़्यादा ओपन होना शुरू हो जाएंगे, ठीक है। जो बिजनेस होते हैं वो तभी ओपन होते हैं, ज़्यादा एक्सपेंड कब करते हैं, जब ज़्यादा लोग काम करने लग जाते हैं। जब ज़्यादा लोग काम कर, क्या करेंगे तो क्या होगा, ज़्यादा टैक्स जनरेट होगा। ज़्यादा टैक्स जनरेट होगा तो फिर वापस भी हमें पे बैक मिलेगा और वो ग्रोथ होगी पूरी कंट्री की, राइट। तो September intake इसलिए बेटर है आपके लिए आना। एक तो सबसे पहली चीज़ है वेदर कंडीशन। ओंटारियो के अंदर जो वेदर कंडीशंस हैं September intake में ज़्यादा ठंड नहीं होती है, तो आपको विंटर जैकेट्स और स्नो शूज़ लाने के लिए कोई ज़रूरत भी नहीं होती है, क्योंकि अगर आप विंटर जैकेट और स्नो शूज़ लाओगे तो यहाँ पे भी आपको वैसे भी बाई करने पड़ेंगे, तो आपका जो पाँच से छः किलो है जब आप पैकिंग करते हो वो आपका बच जाता है। दूसरा क्या है कि September intake कब हमें अप्लाई करना चाहिए। बहुत सारे लोगों को ये प्रॉब्लम आती है कि हमें September intake भाई कब अप्लाई करें। तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा, जब भी आपको September intake अप्लाई करना उसकी तैयारी आप पहले ही चार या पाँच महीने पहले कर दो। रीज़न क्या है? डॉक्यूमेंटेशन। डॉक्यूमेंटेशन में सबसे पहली जब से पहली चीज़ जो आती है वो आइल्स आती है, राइट। बहुत सारे लोगों के मन में होता है यार आइल्स देनी है, आइल्स की तैयारी करनी है, फिर आइल्स की आपको कोचिंग भी लेनी पड़ेगी। कई बार बैंड्स भी नहीं आ पाते हैं अगर आप सही से नहीं पढ़ते हो, कई बार लोगों को समझ नहीं लगती है, टोटली डिपेंड करता है, हम सब डिफरेंट डिफरेंट पर्सनैलिटी है, राइट। तो प्रोसेसिंग होती है, डॉक्यूमेंट की प्रोसेसिंग करनी होती है, ठीक है, डॉक्यूमेंट्स अप्लाई करने होते हैं। आपका जो अगर आपने ट्वेल्थ की या फिर उसकी मार्कशीट आपको मिलनी होती है ओरिजिनल, राइट। तो उन सब चीज़ों में टाइम लग जाता है। अगर आपने ग्रेजुएशन की है तो उन चीज़ों में भी टाइम लग जाता है और प्रॉपर क्लैरिफिकेशन देनी पड़ती है जब हम स्टेटमेंट ऑफ पर्पस लिखते हैं। तो तो मैं यही सजेस्ट करूंगा, अगर आप September intake की ट्राई कर रहे हो, जैसे अभी September intake स्टार्ट हो गया, राइट, आज September मंथ है, अब आप जनवरी की तैयारी करोगे तो तीन ही है, जनवरी, मई, September. अगर आप September मिस कर चुके हो तो जनवरी की तैयारी करना शुरू कर दो। तो September intake या कोई भी इंटेक में अप्लाई करने से पहले चार से पाँच महीने तो एटलीस्ट दो, ताकि आपका एक सेफ साइड बचा रहे, ठीक है। तो ये दो पॉइंट थे जो मैंने कवर करने थे इस वीडियो के अंदर। और अगर आपको कोई भी इसके रिलेटेड वीडियो चाहिए, ठीक है, मैंने एक प्रॉपर डॉक फाइल बनाई है और मैं आगे क्या वीडियो लेके आने वाला हूँ वो आप जरा ध्यान से सुनो। सबसे पहली वीडियो, इसके बाद एक प्लेलिस्ट बनाऊंगा जिसमें मैं ऐड करूंगा proper documentation for the international student, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स की क्या ज़रूरत होगी आपको। सेकंड, वो वेबसाइट में अवेलेबल होगी, आप मेरी वेबसाइट पे जा सकते हो Priyanshu vlogs dot com, वहाँ पे आपको सारी अपडेट्स मिल जाएंगी इसके रिलेटेड। और मोर ओवर अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है मुझे Instagram पे रीच आउट कर सकते हो, ठीक है। तो मैं एक प्रॉपर प्लेलिस्ट बना रहा हूँ September intake की, ताकि बहुत सारे स्टूडेंट्स को जो गाइडेंस चाहिए होती है वो गाइडेंस मिल जाए और सारी मेरे चैनल पे एक ही प्लेलिस्ट में वो अगर पूरी वीडियोस देख लेंगे वो अच्छे से प्रिपेयर हो पाएंगे, ठीक है। तो आप बताओ कैसी लगी वीडियो। मैंने थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन शेयर की है और मैं एक और चीज़ बताना चाहता हूँ, मैंने iPhone 14 Pro Max 1 TB order किया है।
और वो मैंने इसलिए ऑर्डर किया क्योंकि मेरा कैश फ्लो बन रहा था यूट्यूब का। और अगर आपको फाइनेंस के रिलेटेड भी कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए कि अगर मैं फाइनेंशियल नॉलेज आपको शेयर करूं तो मेरा सेकंड यूट्यूब चैनल आप सब्सक्राइब कर सकते हो। कहने की बात यह है कि बहुत सारे जो यूज़र्स हैं हमारे थोड़े गायब हो चुके हैं सब्सक्राइबर्स, क्योंकि लगता है मैं उनके लिए कंटेंट नहीं बना पा रहा हूँ जो उन्हें चाहिए, राइट। तो मैं आप ही से पूछता हूँ, मैं अभी September intake की प्लेलिस्ट बनाने वाला हूँ, कमेंट डाउन करो येस और नो, क्या मैं September intake की प्लेलिस्ट बनाऊँ और कौन से टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए ताकि मैं उस टॉपिक पे अच्छे से रिसर्च करके आपको मैं वीडियो प्रोवाइड कर सकूँ। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, थोड़ी सी इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, कमेंट डाउन करके अपना पॉइंट ऑफ व्यू बताइएगा कि क्या September intake बढ़िया है कि नहीं है। I wish you all the very best, अपना ख्याल रखना, बाय बाय, टेक केयर।